Investments in the securities market are subject to market risks. Read all the related documents carefully before investing.
Hello दोस्तों, welcome back to my channel. और आज इस वीडियो पे हम लोग जो है स्टॉक एनालिसिस के बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले मैं डिस्क्लेमर दे देना चाहता हूँ, जो भी स्टॉक मैं डिस्कस करने वाला हूँ वो पर्सनली मैं खुद ट्रेड करने वाला हूँ। तो आप अगर इस वीडियो को देख रहे हो तो आप भी अपने तरफ से एक बार इसको एनालिसिस कर लीजिएगा और साथ ही साथ इसका जो भी ट्रेडिंग डिसीजन होगा वो खुद आप लीजिएगा। मैं यहाँ पे कुछ भी बाय या सेल के लिए रेकमेंड नहीं करता हूँ, ये वीडियो सिर्फ एजुकेशन पर्पज़ के लिए ही है। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और स्टॉक के बारे में जानने का कोशिश करते हैं कि स्टॉक का जो प्राइस एक्शन है वो हमसे क्या कहने का कोशिश कर रहा है। आरती इंडस्ट्रीज़ तो आपको यहाँ पे सबसे पहले देखने को मिल जाएगा, जिसमें कि ये आप देख सकते हो ये काफ़ी टाइम साइडवेज हुआ था इस लेवल से। आप अगर देखोगे तो जुलाई से लेके यहाँ पे सितंबर तक, या फिर कह सकते हैं यहाँ पे जो सितंबर पहला दिन है, यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ से मूवमेंट स्टार्ट हुआ है। तो अगर हम देखेंगे तो ये एक लेवल ऐसा है कि यहाँ से देखिए इतना लेवल जो है यहाँ पे साइडवेज गया था, उसके बाद फाइनली हमें एक अपमूव देखने को मिला है। तो अब मैं जिसका जो बात कर रहा हूँ मैं उसका कोई एग्जैक्ट लेवल नहीं दे सकता, क्योंकि सेबी के गाइडलाइंस के मुताबिक आप यहाँ पे कोई भी एंट्री, बाय, सेल ये सब चीज़ें नहीं बता सकते हो। तो इसीलिए मैं आपको ये चीज़ सजेस्ट करूँगा कि इसको अपने वॉच लिस्ट पे रखें ताकि आपको ये पता चल सके कि क्या है क्या नहीं है। ठीक है, इस स्टॉक की अगर हम बात करें तो मेरा यहाँ पे बुलिश व्यू है, क्योंकि आप देख सकते हो काफ़ी टाइम से यहाँ पे अगर मैं एक बार मंथली का टाइम फ्रेम लगाता हूँ तो यहाँ पे आप देखो काफ़ी ऊपर से, यानी कि ये स्टॉक जो है एक बार के लिए 1200 गया था या फिर 1155 कह सकते हैं, वहाँ से एक बार नीचे आया। देखिए कितना लंबा जो है इसका जर्नी है नीचे की तरफ। बट हालांकि अभी अगर हम डेली के टाइम फ्रेम पे देखें तो मुझे कुछ ऐसा प्राइस एक्शन देखने को मिल रहा है कि जैसे कि आप अगर आप देखोगे ये जो कंसोलिडेशन फेज था इसको फाइनली इसने ब्रेक किया है, जिसमें कि यहाँ से आप देख सकते हो इसने यहाँ से ब्रेक किया है और फाइनली अभी ऊपर में प्राइस ट्रेड हो रहा है। तो मेरा एक्सपेक्टेशन और मेरा जो स्टडी है ये कह रहा है कि प्राइस अगर यहाँ से ऊपर जाने का हम लोग को चांसेस मिल सकता है। अगर हम टारगेट की बात करें तो मैं टारगेट बिल्कुल मैं ओपन रखना चाहूँगा, क्योंकि यहाँ पे कुछ भी मुझे लेवल नहीं दिख रहा है। इसका अप्रोक्स टारगेट होना चाहिए। देखिए कुछ लोग अजीब से टारगेट सेट करते हैं, मतलब कि डेली टाइम फ्रेम पे हम लोग चलते हैं और उनको लगता है कि यहाँ से लेके इस पॉइंट से लेके कुछ इस पॉइंट यहाँ पे जितना भी डाउन मूव हुआ है तो हम लोग उतना ही अप मूव करेंगे। देखिए ये लॉजिकल रीज़न नहीं बनता है, बट फिर भी जो टेक्निकल ट्रेडर्स होते हैं वो इस तरीके का चीज़ें फॉलो करते हैं। तो देखिए मैं तो इतना कहूँगा कि अगर इन सारी चीज़ों को अगर आप फॉलो करते तो डेफिनेटली कहीं ना कहीं आप ऑलवेज प्रॉफिटेबल ही रहते हैं, बट यहाँ पे ऐसा कुछ चीज़ें नहीं होती है।
अगर हम अभी देखें इसका करंट मार्केट प्राइस 517 के आसपास हमें देखने को मिल रहा है आरती इंडस्ट्रीज़। तो अगर हम इसके टारगेट की बात करें, ओपन रहने वाला है। अगर हम हाईएस्ट से हाईएस्ट बात करें तो हो सकता है हमें 900 के ऊपर भी देखने को मिल जाए। यहाँ पे कहीं पे भी मुझे रेजिस्टेंस जैसा कुछ भी नहीं दिख रहा है। तो एक बार ये आप खुद से भी एनालिसिस कर लीजिएगा कि आपका जो एनालिसिस है वो क्या कहने का कोशिश कर रहा है। और स्टॉप लॉस ये बिल्कुल मैं डिसाइड नहीं कर पाऊंगा, ये स्टॉप लॉस आप खुद डिसाइड कर पाओगे, क्योंकि आपके जो भी रिस्क मैनेजमेंट है, अगर आपको रिस्क मैनेजमेंट नहीं पता तो मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे उसका लिंक दिया है, आप चाहें तो वो उसको देख के सीख सकते हो रिस्क मैनेजमेंट होता क्या है, ठीक है। अगर हम स्टॉप लॉस की बात करें तो ये डिपेंड करता है आप एंट्री कहाँ पे ले रहे हो। तो अगर मैं यहाँ पे एंट्री आपको आपके साथ शेयर नहीं कर रहा हूँ तो मैं स्टॉप लॉस भी आपके साथ शेयर नहीं कर सकता, क्योंकि अलग-अलग एंट्री हो सकता है या फिर अलग-अलग स्टॉप लॉस हो सकता है। ये बिल्कुल आपके ऊपर डिपेंड करेगा कि आपका व्यू क्या है और आपका एंट्री कहाँ पे है। ये मेरा ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल है जिसमें कि मैं एक एक स्टॉक के आपके साथ शेयर करता हूँ कि मुझे कौन-कौन से स्टॉक अच्छे लग रहे हैं। हालांकि यहाँ पे बहुत सारे स्टॉक है, मैं ये कहना चाहता हूँ कि इतने सारे स्टॉक पे वीडियो बना पाना थोड़ा सा मुश्किल है, इसीलिए मैं कोशिश कर रहा हूँ जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट स्टॉक है वो आपके साथ डिस्कस किया जाए। तो ये था आरती इंडस्ट्रीज़ के बारे में। अब हम बात करते हैं A B F R L यानी कि आदित्य बिरला फैशन। तो इस पे भी मुझे एक अच्छा प्राइस एक्शन देखने को मिल रहा है। इस पे तो मैं बहुत ही आंख बंद करके कह सकते कि ये प्राइस ऊपर जाने वाला है, ठीक है, क्योंकि मेरा एनालिसिस ये कह रहा है। अगर हम मंथली टाइम फ्रेम पे इसका प्राइस एक्शन सबसे पहले देखने का कोशिश करें कि इसका प्राइस एक्शन है, देखिए 360 के अराउंड था ऑलरेडी प्राइस, यहाँ से देखिए प्राइस डाउन भी आया है। अब यहाँ से एक बारी के लिए देखिए बाइंग करना स्टार्ट हो गया है। अब यहाँ पे अगर आप देखोगे, देखिए मैं यहाँ पे कोई वॉल्यूम वगैरह जो है यूज़ नहीं करता हूँ। अगर आप यहाँ पे देखोगे वॉल्यूम वगैरह भी डालना चाहोगे तो मैं एक बार के लिए देखिए आपके कहने पे वॉल्यूम भी डाल देता हूँ, तो मुझे उसमें कुछ फ़र्क नहीं पड़ने वाला है, फिर उसको समझ नहीं आने वाला है। देखिए ये ग्रीन कैंडल यहाँ पे आप बन रहा है, आप देख रहे हो, ठीक है। उसके बाद आप एक चीज़ नोटिस करो, क्या ये बड़ा कैंडल है, इसके वजह से क्या ये वॉल्यूम क्रिएट हुआ है? अगर आप देखोगे कहीं कहीं कुछ आपको ऐसे देखने को मिलेगा। देखिए यहाँ पे वॉल्यूम इतना बड़ा है बट ये ग्रीन कैंडल कितना छोटा सा बना हुआ है। तो मैं बिल्कुल भी ये वॉल्यूम वगैरह ये सारी चीज़ों पे मैं बिल्कुल ट्रस्ट नहीं करता हूँ। अपना जो प्राइस एक्शन है वही मैं देखता हूँ और सीखता हूँ, ठीक है। तो हम लोग इसको जो है हाइड कर लेते हैं, मुझे इसमें कोई काम लेना देना नहीं है। अब बात करते हैं देखिए आदित्य बिरला फैशन, जिसका हम लोग इसका शॉर्टकट अगर हम बात करें A B F R L, इसमें करंट मार्केट प्राइस आप देख सकते हो 229.35 है। इस पर मुझे बहुत ही अच्छा मूव देखने को मिल रहा है। अगर आप इसको वॉच लिस्ट पे रखोगे तो काफ़ी अच्छा रहेगा, क्योंकि अगर आप देखोगे ये प्राइस कम से कम 360 से डाउन आया है, हमें 200 के नीचे भी देखने को मिला है। बट अगर आप देखोगे ये धीरे धीरे जो है हायर हाई लगाते हुए जा रहा है। आप यहाँ पे देखोगे, देखिए प्राइस यहाँ से आया, डाउन आया, फिर यहाँ से आया, डाउन आया।
फिर यहाँ से आया डाउन आया, ठीक है। अब यहाँ से ऊपर भी गया था, एक बार के लिए डाउन आया था, बट बाइंग इतना ज़्यादा था कि प्राइस को यहाँ पे रहने नहीं दिया। हो सकता था यहाँ पे एक साइडवेज बना दे, बट नहीं, साइडवेज भी बनाने नहीं दिया और यहाँ से यहाँ पे एक अच्छा बाइंग, उसके बाद अभी ये कंटिन्यू कर रहा है। तो कहीं ना कहीं मुझे ये एक अच्छा साइन देखने को मिल रहा है आदित्य बिरला फैशन में, तो इसको भी वॉच लिस्ट पे रखिएगा। अगेन मैं इसका एंट्री और स्टॉप लॉस नहीं बता सकता क्योंकि हर किसी का एंट्री स्टॉप लॉस अलग-अलग हो सकता है। क्यों, देखिए एक रीज़न मैं बताता हूँ कि मान लो कि मैं यहाँ पे एंट्री रखता हूँ, ठीक है, ये मेरा एंट्री है, तो इसके अकॉर्डिंग जो इसका स्टॉप लॉस होगा मैं ये डालूंगा। अब हो सकता है किसी का जो एंट्री और स्टॉप लॉस का रूल है वो बिल्कुल अलग हो सकता है, ठीक है। कोई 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 लोग यहाँ पे करंट मार्केट प्राइस पे एंट्री लेंगे तो उसके लिए स्टॉप लॉस तो बड़ा हो जाएगा, तो उसके लिए रिस्क मैनेजमेंट भी गड़बड़ हो जाएगा, ठीक है। और अगर आप स्टॉप लॉस यहाँ पे, अगर आप एंट्री यहाँ पे रखोगे तो हो सकता है आपका जो एंट्री है वो मिस हो जाए, ठीक है। और अगर स्टॉप लॉस यहाँ रखोगे तो अगेन आपका जो है, जो भी आप अगर प्लान कर रहे हो रिस्क मैनेजमेंट के अकॉर्डिंग, वो सब कुछ यहाँ पे गड़बड़ हो जाएगा। इसीलिए सबसे जो ज़्यादा ध्यान देने वाली बात होती है वो होती है स्टॉप लॉस और एंट्री का बात, कि अगर आप कौन से एरिया पे एंट्री लेना चाहते हो, कौन से एरिया पे आप एग्जिट या फिर स्टॉप लॉस लेना चाहते हो। बट हाँ, अगर हम इसके टारगेट की बात करें, ये बिल्कुल मैं आपके साथ शेयर कर सकता हूँ। यहाँ पे भी मुझे कोई उतना खास रेजिस्टेंस नहीं दिख रहा है, इसका भी टारगेट मैं ओपन रखूँगा। हो सकता है कि ये प्राइस जो है 300 के ऊपर भी हमें जाने को मिले, तो इसको ज़रूर से ज़रूर वॉच लिस्ट पे रखिएगा और ताकि जो है ये आपको जो भी चीज़ें हैं वो आप देख सको लाइव में, ठीक है। उसके बाद हम लोग देखेंगे बंधन बैंक। ये बंधन बैंक ऑलरेडी मैंने आपके साथ शेयर कर दिया था। बंधन बैंक का हम लोग सबसे पहले मंथली पे चलते हैं और यहाँ पे देखते हैं। बंधन बैंक का देखिए 750 के प्राइस आसपास था और इसने हाई भी लगाया था 740 के आसपास, देखिए हाई था। उसके बाद प्राइस यहाँ से डाउन आया और यहाँ से अभी साइडवेज करने को कोशिश कर रहा है। बट अगर हम डेली पे इसका भी पिक्चर देखें तो मुझे इसमें भी एक अच्छा लेवल देखने को मिल रहा है, जैसे कि मैंने आपको कहा कि अभी इसमें हायर हाई लगाते हुए हमें देखने को मिल रहा है, ठीक है। यहाँ पे अगर आप देखोगे इसने इसका रेजिस्टेंस, इसका रेजिस्टेंस और इसका रेजिस्टेंस भी ब्रेक किया है, तो कहीं ना कहीं हमें यहाँ पे ये पता चल रहा है कि बायर का जो है यहाँ पे एक अच्छा यहाँ पे बाइंग हमें देखने को मिल रहा है। बट अगर हम अभी इसका जो टारगेट है बात करें तो देखिए यहाँ पे कुछ भी लेवल नहीं है इसको रोकने के लिए। आप बिंदास इसको जो है इसको वॉच लिस्ट पे रख सकते हो और इसको जो है वॉच कर सकते हो। अगर हम इसका पहला टारगेट की बात करें तो हो सकता है 271 पे हमें प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिले, बट अगेन मैं इसका टारगेट ओपन रखूंगा, बहुत बड़ा हमारा टारगेट है। हो सकता है कि 270 से एक बार के लिए प्राइस डाउन आए, साइडवेज हो जाए, बट मेरा पूरा फुल कॉन्फिडेंस है ये लेवल जो है ये कम्प्लीटली इसको ब्रेक कर देगा। बंधन बैंक पे मेरा इतना जो है कॉन्फिडेंस लेवल है।
अगर हम बात करें इस लेवल को ये ब्रेक कर देगा, जो नेक्स्ट लेवल है हो सकता है हम लोग को 320 के आसपास भी देखने मिले। और ये जो लेवल है यहाँ पे हम लोग को थोड़ा सा जो है यहाँ पे प्राइस जो है साइडवेज करने को देखने को मिलेगा। बट अगेन यहाँ पे भी प्राइस रुकने वाला नहीं है, हो सकता है हमें 400 के आसपास भी देखने को मिल जाए। तो मार्केट के ऊपर बिल्कुल डिपेंड करता है, अगर मार्केट बुलिश है तो डेफिनेटली ये सारे जो भी लेवल है उसको ब्रेक करके ऊपर जाएगा और हमें ये प्राइस 400 के आसपास देखने को मिलेगा, ठीक है। ये था बंधन बैंक के बारे में मैंने आपको एनालिसिस बता दिया। और उसके साथ साथ मैं आपको और एक स्टॉक का जो है शेयर करना चाहूँगा, नाम है बायोकॉन, जो कि काफ़ी टाइम से हमें बहुत ही अच्छा देखने को मिल रहा है, क्योंकि इसमें देखिए प्राइस एक्शन भी वैसे ही बन रहा है। ये भी अगर आप देखोगे काफ़ी टाइम से डाउन था। अगर हम लोग इसका मंथली पे चार्ट देखें तो देखिए इसने जो है 480 के आसपास यहाँ पे हम लोग को यहाँ पे प्राइस हाई देखने को मिला था, बट यहाँ पे देखिए प्राइस धीरे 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 प्राइस डाउन आया और इस सपोर्ट से अगर हम देखें इस सपोर्ट से ही बाइंग होने का स्टार्ट हुआ है। अभी अगर आप इसको डेली में देखोगे तो यहाँ पे भी मुझे सेम पिक्चर देखने को मिल रहा है। अभी हो क्या रहा है देखो, यहाँ पे एक बार के लिए देखिए प्राइस ऊपर गया, फिर इसके बाद डाउन नहीं आया, ठीक है। अभी इस लेवल पे साइडवेज किया, साइडवेज करने के बाद हमें एक ब्रेकआउट नजर आया। अगेन यहाँ पे एक साइडवेज हमें देखने को मिल रहा है, जिससे कि आप देख सकते हो प्राइस ऊपर गया, यहाँ से बाउंस लेके फिर यहाँ तक आ चुका है। अब यहाँ पे साइडवेज कर रहा है। अभी मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि यहाँ से एक अच्छा मूव हमें देखने को मिले। अगर हम इसके टारगेट की बात करें कि कितना हमें मूव देखने को मिल सकता है, देखिए अगेन मुझे कोई भी रेजिस्टेंस देखने को नहीं मिल रहा है। हो सकता है हम लोग को जो है 383 के आसपास ये लेवल हमें देखने को मिलेगा, जो कि मेरा आसपास के अगर हम बात करें यहाँ से लेके यहाँ तक जो है हम लोग को एक टारगेट देखने को मिल सकता है 380 के आसपास या फिर 383 के आसपास। तो बायोकॉन का भी जो है ये स्टॉक आपके वॉच लिस्ट में होना चाहिए। और भी बहुत सारे स्टॉक है, जैसे कि अगर हम बात करें चैम्बर फर्टिलाइज़र, ये एक स्टॉक है, इस पे भी मुझे एक अच्छा मूव देखने को मिल रहा है। यहाँ पे अगर आप देखोगे कम्प्लीटली अगर इसमें ट्रेंड लाइन ड्रॉ करें तो हमें कम्प्लीटली चीज़ें और बेटर तरीके से समझ आएगी। ये देखिए मैंने ट्रेंड लाइन यहाँ पे इसको ड्रॉ किया है। अगर आप देखोगे ट्रेंड लाइन ब्रेकआउट यहाँ पे नज़र आ रहा है और यहाँ पे प्राइस जो है अप जाने का कोशिश कर रहा है, तो इसको भी आपके वॉच लिस्ट में होना चाहिए, जिसका नाम है चैम्बर फर्टिलाइज़र। ओके, अब दूसरे स्टॉक की अगर हम बात करें क्रोमटोन, क्रोमटोन में भी मुझे जो है अच्छा मूव देखने को मिल रहा है। यहाँ पे अगर आप देखोगे ये जो लेवल है साइडवेज किया था, फाइनली हमें यहाँ पे ब्रेकआउट नज़र आ रहा है। इसको भी आप वॉच लिस्ट पे रखो। टारगेट मेरा सब में ओपन ही है, काफ़ी अच्छे हमें मूव देखने मिलने वाले हैं, तो इस स्टॉक को भी ज़रूर से ज़रूर आप वॉच लिस्ट में रख सकते हो। और भी बहुत सारे स्टॉक है, मैं सबसे पहले सी यू बी शेयर करता हूँ, जिसका जो है सिटी यूनियन बैंक है। इस पे भी मुझे थोड़ा सा भी इसमें कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा है सिटी यूनियन बैंक पे, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि इसके ऊपर एक बार क्लोजिंग कर दे। 134 के ऊपर अगर क्लोजिंग करता है तो हमें इसमें भी एक अच्छा मूव देखने को मिल जाएगा। नेक्स्ट स्टॉक है डेल्टा कॉर्प। डेल्टा कॉर्प में अगर हम बात करें, फाइनली इसमें जो है, इसमें भी देखिए साइडवेज कर रहा है। इसमें भी मैं जो है एक बार जो है ट्रस्ट करना चाहूँगा, क्योंकि अभी अगर आप देखोगे ये जो साइडवेज है एक बार कोशिश किया था ऊपर जाने का, बट अगेन ये डाउन आ गया। तो इसको भी वॉच लिस्ट में रखिएगा, क्योंकि इसमें अगर एक बार जो है इसका जो ऊपर है यानी कि 190 के ऊपर अगर प्राइस निकलता है तो काफ़ी अच्छा हमें मूव देखने को मिला है। और मैं हमेशा हर वीडियो पे कहता हूँ कि अगर जितना साइडवेज होता है कोई भी स्टॉक तो हमें उतना मूव हमें देखने को मिलता है। ये सारे लेवल बस कुछ टाइम के लिए रोक के रख सकते हैं, बट हमें जो है इसमें एक अच्छा मूव देखने को मिलेगा। जैसा कि हमने शेयर किया था I D F C first bank वगैरह भी, ये आप देख सकते हो ये जो साइडवेज था उसके बाद देखिए साइडवेज को ब्रेक करने के बाद कितना अच्छा मूव आया। तो इस तरीके का और भी स्टॉक है, और भी मैं और एक लास्ट स्टॉक हम लोग आपके साथ डिस्कस कर लेते हैं। देखिए स्टॉक मेरे पास जो है इतना मतलब है कि अपॉर्चुनिटी, मतलब एक चीज़ हम लोग बोल सकते हैं पैसा कम पड़ जाएगा लेकिन स्टॉक कम नहीं पड़ेगा। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे, यहाँ पे भी मुझे एक अच्छा मूव हमें देखने को मिल रहा है। यहाँ पे अगर आप देखोगे 63 के आसपास देखिए प्राइस अभी जा चुका था, जिसके कि मैंने ऑलरेडी 40 का जो लेवल था ऑलरेडी मैंने शेयर किया था, और मैंने कहा था इसमें भी हम लोग का कोई भी टारगेट नहीं है, ओपन टारगेट है, क्योंकि अगर आप देखोगे कम से कम 2013 से साइडवेज हो रखा था। और जब मुझे यहाँ पे एक ब्रेकआउट नज़र आया जो कि मैंने आपके साथ शेयर किया था, वीडियो आपको शॉर्ट सेक्शन पे मिल जाएगा, उसको आप देख लीजिएगा। फाइनली इसमें ब्रेकआउट हुआ है और यहाँ पे आप देख सकते हो मूव किस तरह हमें देखने को मिला है। तो ये मैंने सारे एनालिसिस धन पे किया है। अगर आप डीमैट अकाउंट ओपन करना चाहते हो धन पे, क्योंकि इस पे आपको बहुत सारी चीज़ें आपको मिल जाती है। जैसे कि आप यहाँ पे देखते हो कि एट स्क्रीन जो है, एट चार्ट आप देख सकते हो एक साथ, वो भी अलग-अलग स्टॉक्स को देख के या फिर अलग-अलग जो है निफ्टी, निफ्टी बैंक निफ्टी हो गया, यहाँ पे देखिए मल्टीपल चार्ट आप यूज़ कर सकते हो। ये काफ़ी अच्छा इंटरेस्टिंग चीज़ लगा। और अगर आप इंडिकेटर वगैरह डालना चाहते हो तो आप देख सकते हो मैं यहाँ पे चार इंडिकेटर लगा के रखा हूँ, तो हमें इसमें भी जो है इंडिकेटर आप जो है जितना चाहे उसमें लगा सकते हो। और यहाँ पे आप देख सकते हो बिल्कुल ट्रेडिंग व्यू जैसा लुक आपको देख, देखने को मिल रहा है। और यहाँ पे आपको बहुत सारे टाइम फ्रेम देखने को मिलता है जो, जो कि अभी का ब्रोकर में कोई भी इतने सारी चीज़ें आपको प्रोवाइड नहीं करता है। अगर आप लोग अपस्टॉक्स में अकाउंट ओपन करना चाहते हो तो मैं तो बिल्कुल ये कहूँगा कि अपस्टॉक्स का जो जीटीटी ऑर्डर है मुझे काफ़ी अच्छा लगा। यहाँ पे अगर आप देख सकते हो कि ये जीटीटी फंक्शन आपको जो है यहाँ पे कितना अच्छा सारी चीज़ें आपको फैसिलिटी प्रोवाइड करता है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे आपको क्वांटिटी देखने को मिल जाएगा। उसके बाद यहाँ पे सिर्फ लिमिट प्राइस का झमेला ही नहीं है, जैसे बाकी ब्रोकर्स में होता है कि लिमिट प्राइस डालो फिर ऑर्डर प्राइस डालो। स्टॉप लॉस में भी सेम चीज़ होती है, लिमिट प्राइस डालो फिर ऑर्डर प्राइस डालो, फिर टारगेट में भी यही चीज़ होती है। तो यहाँ पे अपस्टॉक्स पे मुझे एक चीज़ अच्छा लगता है कि आपको एक ऑर्डर सेक्शन पे जीटीटी जो है यहाँ पे आपको बाय के लिए भी अलाउ कर देता है कि आप कितना में बाय करना चाहते हो और स्टॉप लॉस भी कितना में लगाना चाहते हो और टारगेट में कितना में लगाना चाहते हो। तो अलग-अलग ब्रोकर में क्या होता है ना कि स्टॉप लॉस आपको अलग से लगाना पड़ता है, फिर टारगेट अलग से लगाना पड़ता है, फिर उसको आपको ट्रेल करने पे बहुत प्रॉब्लम होता है। तो इसीलिए मैं अपस्टॉक्स आपके साथ में शेयर कर रहा हूँ कि अगर आप इक्विटी में ट्रेड करते हो तो आपको अपस्टॉक्स यूज़ करना चाहिए। इनका जीटीटी फीचर काफ़ी अच्छा है। दोनों का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा, आप वहाँ से भी डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हो। और जो मैं चार्ट शेयर करता हूँ वो आपको ट्विटर पे मिल जाएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पे, वहाँ से भी आप हमें फॉलो कर सकते हो। देखिए यहाँ पे मैं कोई आपको फोर्स नहीं कर रहा हूँ, आप, आप हमारे अंडर डीमैट अकाउंट ओपन करना चाहे करो, नहीं करना चाहे मत करो, कोई दिक्कत नहीं है। आप चाहे तो अपस्टॉक्स को आप में जो है अकाउंट ओपन कर सकते हो मेरे बिना रेफरल के थ्रू पे। अगर आप मेरे रेफरल के थ्रू में अकाउंट ओपन करते हो तो आपको कुछ चीज़ें मिलती हैं, जैसे कि मैं आपको टेलीग्राम ग्रुप में ऐड करूंगा, जिसमें कि मैं खुद पर्सनली अगर आपको ट्रेडिंग से रिगार्डिंग चीज़ें डाउट होते हैं तो मैं खुद उसमें आपको गाइड करूँगा कि कहाँ पर क्या गलती हो रही है। जैसे एंट्री हो गया, स्टॉप लॉस हो गया, रिस्क मैनेजमेंट हो गया, आपको मैं पर्सनली उसमें चीज़ें गाइड करता हूँ। तो वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। मिलते हैं अगले वीडियो पे, तब तक के लिए बाय।